गांधार देश के राजा सुबल के सौ पुत्र और एक पुत्री थी, जिनमें से सबसे छोटे पुत्र का नाम शकुनी था, जबकि इकलौती पुत्री का नाम गांधारी था। आप में से बहुत कम लोग शकुनी के परिवार के विषय में जानते होंगे। शकुनी की पत्नी का नाम अर्शी था। शकुनी और अर्शी के तीन पुत्र थे, जिनके नाम उलूक, वृकासुर और विप्रचिति थे। फ़िलहाल के आधुनिक समय का अफ़गानिस्तान mahabharat काल का गांधार था, ऐसा माना जाता है। मामा शकुनी के पिता की मृत्यु के बाद उनको गांधार की राजगद्दी सौंपी गई थी। इस बात का उल्लेख बहुत कम जगह पर मिलता है कि शकुनी का मुख्य अस्त्र परशु था। इसका कारण ये है कि शकुनी को ज़्यादातर द्यूत क्रीड़ा और पासों के साथ जोड़ा जाता है। mahabharat का युद्ध होने के पीछे यूँ तो बहुत सी बातें जिम्मेदार थी, परंतु पांडवों और कौरवों के बीच हुई द्यूत क्रीड़ा और इस द्यूत क्रीड़ा के दौरान शकुनि का कपट mahabharatyudhdh का प्रमुख कारण माना जा सकता है, क्योंकि इसी खेल के दौरान शकुनि के पासों की वजह से बहुत सी अनिच्छनीय घटनाएँ घटी थी। हम सभी ने इस बात को देखा है कि पासे पर हर बार वही अंक आते थे जो शकुनी लाना चाहता था। शकुनि की इच्छा के अनुसार पासे पर अंक आने के कारण हर बार उसका कपट जीत जाता था। लेकिन आखिर शकुनि के पासों में ऐसा तो क्या था कि पासे हर बार शकुनि का कहना ही मानते थे। इस विषय में कई मान्यताएँ प्रचलित है, हालाँकि इनकी पुष्टि नहीं की जा सकती। बताया जाता है कि शकुनि के पासे उसके पिता की रीढ़ की हड्डी के बने हुए थे। वहीं दूसरी ओर ऐसा माना जाता है कि मृत्यु से पहले शकुनि के पिता ने शकुनि से कहा था कि उनकी उंगलियों की हड्डी से पासे बनाए जाए, जिससे कि वे अपनी तंत्र विद्या से हर बार शकुनि की इच्छा के अनुसार अंक ला सके। इसके साथ ही दूसरी मान्यता ये भी है कि शकुनि के पासे हाथी दांत के बने हुए थे, लेकिन शकुनी मायाजाल और सम्मोहन में महारथी था। इसी के चलते वो खेल को अपने पक्ष में मोड़ लेता था। हालाँकि इन सभी मान्यताओं में से सत्य क्या है ये कोई भी नहीं जानता, लेकिन ये बात जरूर सत्य है कि शकुनि के पासे और द्यूत क्रीड़ा ने mahabharat में अहम भूमिका निभाई थी। आज के इस वीडियो में हमने शकुनि के रहस्यमय पासों से जुड़ी कुछ मान्यताएं बताई। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें। ऐसे ही इंटरेस्टिंग और knowledgeable वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल The Info Ocean को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching.